भाई और भेनों, हमारे अतीत के अनुभव बताते हैं कि देश के इन्फासक्चर के विकास के उस विकास को राज नीती से दूर रखा जाना चाहिए। देश का इन्फासक्चर किसी दल की विचारधारा का नहीं देश के विकास का मार्ग होता है। क्वालिटी बेस परदा हो, स्पीड बेस परदा हो, स्केल को लेकर के स्परदा हो। मेहां एक और मानसिक्ता का भी जिक्र करना जरूरी समरता हूँ। जो अक्षर हम प्रदर्शनों और अंदलोनों के दोरान देखते हैं। ये मानसिक्ता देश के इन्फासेक्टर को, देश की संपत्ति को नुक्सान पहुचाने की है। हमें याद रखना चाहिए कि इन्फासेक्टर, ये संपत्ति किसी नेता की, किसी दल की, किसी सरकार की नहीं है। ये संपत्ति देश की है, ये संपत्ति आपकी है, देश के नागरीकों की है। हमारे हर गरीब का, हर करदाता का, मद्यमबर का, समाज के हर वर्क का, इसके पीछे पसीना लगा हुआ है, उसका पैसा लगा हुआ है, गरीब ने अपने पेट काट करके पैसा दिया है, तब सब बनता है, इसको लगने वाली हर चोट, देश के गरीब, देश के सामान ने जन क को चोट है कि इसलिए अपना लोगतांत्रिक अधिकार जताते हुए अमें अपने राष्ट्रिय दाइत्व को भी नहीं भूलना चाहिए साथियों जिस रेलवे को अक्सर निशाना बनाये जाता है वो किस सेवा भाव से मुश्किल परिस्थितियों में भी देश से काम आती है ये कोरणा काल में दिखा है मुश्किल में फसे समीकों को अपने गाउं तक पहुचाना हो दवा और राष्ट्र को देश के कोने कोने तक ले जाना हो या फिर चलते फिरते कोरोना अस्पताल जैसी सुविदा देना हो रेल्वे के पूरे नेट्वर्क का सभी कर्मचारियों का ये सेवा भाव देश हमेशा याद रखेगा यही नहीं इस मुश्किल समय में रेल्वे ने भार से गाउं लोटे स्रमिक साथियों के लिए एक लाग से जादा दिनों का रोजगार भी सुजित किया है मुझे विश्वास है कि सेवा सभाव और राष्ट के समरुद्ध के लिए एक निष्ट प्रयासों का ये मिशन अनवरत चलता रहेगा